हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल के ऊपर। सो, आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं UPPCS 2024 के नोटिफिकेशन के बारे में, जो रिसेंटली फर्स्ट जनवरी 2024 को रिलीज़ हो चुका है। इस नोटिफिकेशन का सभी को काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार था और एक्सपेक्टेड था कि ये नोटिफिकेशन कुछ ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स के साथ आना चाहिए, बट अभी इसके बारे में हम लोग डिटेल में यहाँ पे इस नोटिफिकेशन के बारे में क्या डेट्स हैं, क्या पैटर्न होने वाला है एग्जामिनेशन का, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। सो बने रहिएगा इस वीडियो में, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आपके UPPSC 2024 के नोटिफिकेशन के बारे में। तो सबसे पहले तो देखिए, आप ये चीज़ देखेंगे कि इस बार जब यूपीपीएससी का नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है तो यहाँ पर जो कुल सीट्स आई हैं, जो गवर्नमेंट के थ्रू, कमीशन के थ्रू यहाँ पे रिलीज़ हो पाया है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 220 सीटों पे ही सिलेक्शन बेसिकली इन्होंने रखा है। मतलब ओवरऑल सिर्फ 220 सीट्स ही हैं जिन्होंने, जिन्हें इन्होंने रिलीज़ करा है यहाँ पर, जो डेफिनेटली यूपी जैसे स्टेट के लिए, जो इतना बड़ा स्टेट है, वो बहुत ही कम सीट्स इन्होंने यहाँ पे इस बार रिलीज़ करी हैं। एक समय था जब यूपीपीएससी के अंदर सिमिलर सीट्स हुआ करती थी जैसे यूपीएससी में हुआ करती थी, बट ओवर द इयर्स ये सीट रेगुलरली रिड्यूस हो गई हैं। एंड 2024 तो इलेक्शन ईयर भी है, तो एक्सपेक्टेड था कि सीट्स थोड़ी ज़्यादा बढ़कर ही आनी चाहिए, बट स्टिल अभी के हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो 220 सीट्स की है। हो सकता है, संभावना है कि आने वाले फाइनल सिलेक्शन तक अगर पॉसिबिलिटी कुछ रही और क्या पता सीट्स आपकी बढ़ भी जाएं, बट अभी जो भी स्टूडेंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं वो ध्यान रखें कि अभी नोटिफिकेशन में सिर्फ 220 सीट्स ही हैं जिनके ऊपर बेसिकली कमीशन अभी एग्जाम्स कंडक्ट करवाने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंटली ये बात ध्यान रखेंगे कि इसकी जो लास्ट डेट है सबमिशन का वो सेकेंड फरवरी है 2024 का, और रिसिट ऑफ एग्जामिनेशन जो फीस आपको सबमिट करनी है वो आप सिर्फ 29 जनवरी 2024 तक कर सकते हैं। तो पहली चीज़ तो यहाँ पे ये है कि इतना ज़्यादा समय का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। लास्ट मोमेंट पे प्लीज़ अपने फॉर्म्स को मत भरिए, क्योंकि इसकी वजह से आपको कहीं बहुत दूर सेंटर मिल सकता है। कोशिश करें कि जितनी जल्दी हो सके इसी वीक के अंदर अपने फॉर्म सबमिट कर दें, फिल कर लें, जिससे नियर बाय लोकेशन पे आपको कहीं पे आपका सेंटर जो है वो मिल सके। पैरेलली अपने फॉर्म को बहुत ही कॉन्शियसली फिल करिएगा, क्योंकि अगर एक बार आपने कोई भी फॉर्म में गलती कर दी तो उनको मॉडिफाई करना एक बहुत ही कम्बरसम टास्क हो जाता है। सो इतना ट्रबल करने अपने आप को करने से बेटर है कि कॉन्शियसली थोड़ा सा ध्यान समय लेकर अपने फॉर्म को आराम से फिल करिएगा और कोई जल्दबाजी मत करिएगा। तो ये पहली बात है कि लास्ट डेट आपके पास सेकेंड फरवरी है, बट फीस सबमिट करने की डेट आपके पास 29 जनवरी तक की है। लेकिन बहुत समय इंतज़ार ना करें, समय रहते अपने फॉर्म को फिल कर लें।
साथ ही साथ हम लोग अगर आप एग्ज़ाम के बारे में देखते हैं तो यूपीपीसीएस का एग्ज़ाम भी आपका थ्री स्टेजेस में कंडक्ट होता है। सबसे पहली स्टेज आपकी प्रीलिम्स की स्टेज होती है, उसके बाद आपका मेंस का एग्ज़ाम होता है एंड then आपका पर्सनालिटी टेस्ट होता है। तो अभी तो एग्ज़ाम की जो डेट है वो है आपकी सेवनटीन्थ मार्च और कुल कुछ ढाई महीने का समय है आपके पास, तो इसका बेनिफिट उठाइए और अच्छे से तरीके से तैयारी करने की कोशिश करिए। प्रीलिम्स के अंदर आपके बेसिकली दो पेपर्स कंडक्ट होते हैं, ये बात हम लोग देखते हैं यहाँ पे। जो पहला पेपर है आपका, फर्स्ट पेपर होने वाला है आपका, उस पेपर के अंदर जो जीएस का एग्जाम होगा उसमें 150 क्वेश्चंस आएंगे आपके और 200 मार्क्स का आपका ये पेपर होगा, टू आवर्स का, ठीक है ना। जो टाइमिंग भी इन्होंने मेंशन करा है नाइन थर्टी से इलेवन थर्टी, नाइन थर्टी से इलेवन थर्टी एम के बीच में आपका पहला पेपर होगा। दूसरा पेपर जो है पेपर टू जो है आपका सी सैट का पेपर, ये आपका सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट क्वालिफाइंग है, तो यहाँ पर होते हैं आपके हंड्रेड क्वेश्चंस, ठीक है ना, और मार्क्स इसके भी हैं आपके टू हंड्रेड मार्क्स हैं। नेगेटिव मार्किंग दोनों पेपर्स में है, तो ये बात भी ध्यान रखिएगा। और जो सेकंड पेपर होगा स्लॉट का वो टू थर्टी से फोर थर्टी पी एम के बीच में होगा। तो ये आपकी सबसे पहली स्टेज है। प्रीलिम्स को क्लियर करने के बाद आप मेंस में एंटर करेंगे। मेंस में आपके ओवरऑल एट पेपर्स होते हैं, तो मेंस में आपके एट पेपर्स हैं जिसमें आपके जीएस के सिक्स पेपर्स रहते हैं, एक जनरल हिंदी का पेपर होता है और एक एसे का पेपर होता है। बहरहाल इसके ऊपर हम लोग एक कम्प्लीटली नई वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कि आपको प्रीलिम्स के लिए अगले दो महीनों के अंदर अंदर कैसे अपनी तैयारी को पूरा करना है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो पिछले आठ दस महीने से या फिर एक साल से इसकी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जिन्होंने पहले से एग्ज़ाम दे दिया है और उन्होंने प्रीलिम्स क्लियर किया है, मेंस क्लियर किया है, इंटरव्यू में रह गए या मेंस के बाद ही इंटरव्यू की कॉल नहीं आई। तो एक बात ध्यान रखिएगा कि वो स्टूडेंट्स उन स्टूडेंट्स से एज में है जिनका ये पेपर पहली बार कंडक्ट होने वाला है। तो आपको अपनी जो प्रिपरेशन है, अपना कंपटीशन उन्हें मान के भी चलना है जो लोग ऑब्वियसली स्टूडेंट्स काफ़ी समय से इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, इस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि यूपीएससी का स्टूडेंट यूपीपीसीएस का एग्जाम डेफिनेटली देता है। तो ये बात आप साथ में ध्यान रखेंगे। ये एग्जाम मेंस का आपका होता है और वो थ्री आवर्स का आपका कंडक्ट होता है। तो पहला जो प्रिलिमिनरी स्टेज है वो हमारा सेवनटीन्थ ऑफ मार्च को है अकॉर्डिंग टू द नोटिफिकेशन. अब पहले थोड़ा सा syllabus हम लोग एक बार देख लेते हैं, इसके बाद क्या-क्या सोर्सेज होंगे उसके लिए हम लोग एक कंप्लीटली सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम लोग इस बात को देखेंगे। बट सबसे पहले आपका उत्तर प्रदेश पीसीएस का जो प्रीलिम्स का syllabus है उसमें पेपर वन के अंदर पहला ही पॉइंट उन्होंने दिया है current events of national international importance. तो ये सबसे पहली चीज़, आपको करंट इवेंट्स को बहुत अच्छे से पढ़ना है और लास्ट मोमेंट पे देखिए आप पेपर्स पढ़ के कुछ नहीं होगा।
तो कोई ना कोई मंथली मैगजीन है डेफिनेटली जो आपको कवर करनी पड़ेगी। और यहाँ पर स्पोर्ट्स से नेशनल, इंटरनेशनल हर चीज़ के ऊपर जो क्वेश्चन है वो काफ़ी ज़्यादा आपका पूछा जाता है, ठीक है ना। तो आपको ये चीज़ें कवर करनी है। Then the next is history of India and Indian national movement. तो यहाँ पे आपको एंशिएंट हिस्ट्री, मिडीवल हिस्ट्री और साथ ही साथ मॉडर्न हिस्ट्री के तीनों ही सेक्शंस को काफ़ी अच्छे से कवर करना है। काफ़ी क्वेश्चंस जो हैं वो हिस्ट्री से हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं। Then Indian and world geography, साथ ही साथ economic geography, social geography, India and world की, ये भी आपको कवर करनी है। क्या सोर्सेज रहेंगे उनके बारे में हम लोग देखेंगे। मैप्स पे बिल्कुल अच्छे से फोकस करिएगा, मैप्स बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है यहाँ पे। देन इंडियन पॉलिटी का सेक्शन है, इंडियन पॉलिटी और गवर्नेंस, जिसमें आपको Indian political system, constitution and governance के बारे में एक ब्रॉड ओवरव्यू अच्छे से पता होना चाहिए। Then we have economy, economic and social development के बारे में आप अच्छे से पढ़ेंगे, जानेंगे चीज़ों के बारे में, उनके बारे में। एंड इकोनॉमिक्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एसेंशियल सेक्शन है, बट बहरहाल इन सभी में सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शंस में अगर हम चैप्टर से बात करें तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट आपके पोर्शंस रहते हैं। Then environment and ecology, again काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाते हैं। 2023 में भी कुछ 12 टू 15 क्वेश्चंस यहाँ से एक्सपेक्टेड रहे हैं। करंट ओरिएंटेड भी होते हैं बट बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे भी होते हैं। And then we have science, तो साइंस काफ़ी सॉर्टेड होती है यहाँ पे। बायोलॉजी, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री तीनों ही सेक्शन से यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके, बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री से। बायो डेफिनेटली ज़्यादा सेक्शन पूछा जाता है, बट काफ़ी ज़्यादा सिंपल सॉर्टेड सेक्शन अगर आपको पता है और फैक्चुअल डेटा काफ़ी रहता है, बट आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं अगर आपने उसको बहुत ही अच्छे से अच्छे से कवर करा है। तो पेपर वन जो है आपका जनरल स्टडीज़ का, वो ये सारे ओवरऑल syllabus को कवर करता है। साथ ही साथ यूपी के रेफरेंस में भी चीज़ें पूछी जाती हैं, बट आउट ऑफ 150 क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपको एकदम से यूपी से नहीं दिखेंगे, क्योंकि यूपी ने अपना एक सेपरेट पेपर कर लिया है जो मेंस में आता है। तो प्रीलिम से बहुत ज़्यादा यूपी के रिस्पेक्ट में क्वेश्चंस नहीं आते हैं, आप बहुत समय मत अपना, अ, उसमें वेस्ट करें। पेपर टू पे आते हैं जो हमारा सी सैट का पेपर है, वहाँ पर, अ, again it is just a 33% qualifying paper. So यहाँ पे आपका comprehensions, logical reasoning, decision making, elementary mathematics जो टेंथ लेवल तक की है, जिसमें आपको नंबर सिस्टम्स, आपके LCM, HCF, division of integer, integer, ratio proportion, average, percentage, profit loss, simple compound interest, work time, speed time, distance, ये सब चीज़ें कवर करनी पड़ती है। और साथ ही साथ अलजेब्रा के भी क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाते हैं, तो वो आपको साथ साथ कवर करना होता है। Then general English tenth level तक की और हिंदी आती है टेंथ लेवल तक की, तो प्रीलिम्स में हिंदी भी आती है डेफिनेटली, लेकिन बहुत बेसिक हिंदी आती है। फिर ज्योमेट्री के क्वेश्चंस रहते हैं कुछ यहाँ पे और स्टैटिस्टिक्स के क्वेश्चन रहते हैं। आप थोड़ा सा स्ट्रैटेजिकली अगर सी सैट को प्रिपेयर करेंगे तो डेफिनेटली, अ, स्टूडेंट्स के लिए प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बट मेरी पीस ऑफ एडवाइस आपको यहाँ पे ये है कि प्लीज़ इसे लास्ट मिनट के लिए मत छोड़िएगा। डेली बेसिस पे जो स्टूडेंट्स बहुत अच्छे भी हैं उनको लगता है कि we are very good in mathematics and, uh, ये पेपर हमारे लिए प्रॉब्लमेटिक नहीं हो सकता है, but still at the part of the institution हम आपको ये कहना कहना चाहते हैं कि डेली बेसिस पे एटलीस्ट 30 टू 45 मिनट्स आप अपनी सी सैट के लिए ज़रूर निकालें, क्योंकि लास्ट ईयर का 2023 का अगर आप सी सैट का पेपर देखेंगे UPPCS का, so it was not that easy, इतना आसान भी नहीं था। तो आपको थोड़ा सा स्ट्रैटेजिकली वर्क करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसमें। जनरल इंग्लिश जो पूछी जाती है वो आपकी बेसिक चीज़ें रहती हैं आपकी, जिसमें comprehension, active passive voice, parts of speech, transformation of sentences, direct indirect speech, word meaning, vocab, idioms वगैरह, इन सब चीज़ों पे क्वेश्चन आएंगे। ये नोटिफिकेशन के थ्रू जो कम नोटिफिकेशन है उसमें पूरा का पूरा प्रोसीजर उन्होंने दे रखा है कि आपको पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद आप फर्दर जो है कैसे पेमेंट गेटवेज तक आकर फाइनल अपने फोर्थ स्टेज तक आपका फाइनल सबमिशन जो है वो राउंड का हो जाएगा। सो स्टूडेंट्स, ये बेसिकली हमने नोटिफिकेशन के बारे में देखा और प्रीलिम्स के एग्जाम के syllabus के बारे में देखा। अब एक नई वीडियो के अंदर हम लोग आएंगे जिसमें हम लोग डिटेल में आपसे ये डिस्कस करने वाले हैं कि पहली चीज़ हर सब्जेक्ट का क्या सोर्स होना चाहिए आपके पास, और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की क्या इंपॉर्टेंस है यहाँ पे। तो उसके अंदर हम लोग अच्छे से डिटेल में समझेंगे कि बेसिकली आपको कैसे सॉल्व करने हैं, एटलीस्ट 10 टू 15 ईयर्स के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करके जाएं, जिससे आपको एक बेसिक आइडिया लग पाए, और साथ ही साथ हर एक पोर्शन ऑफ सब्जेक्ट के लिए आपके पास क्या सोर्स होना चाहिए, कहाँ से आप अगले 2 महीनों में अच्छे से इन चीज़ों को कवर अप करेंगे। जो लोग स्टूडेंट्स ऑलरेडी कर रहे हैं उनके पास डेफिनेटली इसके नोट्स होंगे, वो अपने नोट्स से ही पढ़ें, कोई नया सोर्स अभी रेफर ना करें। और बाकी जो है वो जो भी इंस्टीट्यूशन से आप कोचिंग ले रहे हैं, पढ़ रहे हैं जहाँ से भी, वहाँ उसके पार्ट पे भी आप उनको उसी सोर्स से रेफर करते रहें। करंट अफेयर्स को बिल्कुल भी लीनिएंटली मत लीजिए, उसको प्रॉपरली कॉन्शियसली अपना प्रिपेयर करिए, अच्छे से पढ़िए, समझिए और ज़्यादा से ज़्यादा मॉक पेपर्स को अटेम्प्ट करिए। सो बेसिकली हमने यहाँ पर ये सभी चीज़ों के बारे में जाना। आप ऐसी और अपडेशन के लिए हमारे को फॉलो कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे और इंस्टाग्राम पेज पे भी, जहाँ पे हम आपको रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन जो है UPPCS के रिस्पेक्ट में और अपकमिंग यूपीएससी जैसे एग्जाम्स के लिए देते रहेंगे। हमारे कोर्सेज जो हैं वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं और फोर्थ ऑफ जनवरी से हम लोग अपना एक CRASH COURSE भी शुरू कर रहे हैं जो UPPCS स्पेसिफिकली है, जिसमें हम लोग यूपी स्पेसिफिक आपके लिए टेस्ट सीरीज़ को भी लेकर आ रहे हैं, जो यूपी स्पेसिफिक आपकी टेस्ट सीरीज़ होने वाली है। सो अगर आप ऐसे किसी भी कोर्स के लिए हमारे साथ इनरोल करना चाहते हैं तो हमारे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर्स पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सारी information with respect to the exam आपको वहाँ से मिल जाएगी। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इसके डिटेल इवैल्यूएशन और ये देखते हैं कि कैसे UPPCS को भी आप टारगेट कर सकते हैं। बाकी आपके कोई भी डाउट्स है आप हमें कमेंट सेक्शन पे ज़रूर शेयर करें, हम कोशिश करेंगे कि जितनी जल्दी आपके उन डाउट्स को रिजॉल्व कर सकें। Till then take care everyone, keep studying, all the very best, thank you so much.